Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करेंगे भारत सरकार टकसाल India Government Mint Kolkata की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके रिक्रूटमेंट है एंग्रेवर और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट के लिए, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। सात मई 2022 से 7 जून 2022 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे और इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर आप जाएंगे वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर, वहां पर जाकर आपको इसकी डिटेल्स चेक करनी है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक ज़रूर करें, जो कि रिक्रूटमेंट है zero one slash two thousand twenty two और अगर आप एप्लीकेबल हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले देना होगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद मिडिल नेम या लास्ट नेम है तो आप एंटर कर सकते हैं, बाकी फर्स्ट नेम आपका मैंडेटरी रहता है। आपका नाम एंटर करने के बाद आपको देखिए जो पूरा नाम है वो देखने को मिल जाएगा। आपको टेन डिजिट का मोबाइल नंबर एंटर करना है। मैं भी सैंपल के तौर पर डाटा एंटर कर रहा हूं, आपका जो एक्चुअल डाटा है वही आपको यहां पर एंटर करना होगा। इसके बाद है फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी। तो मेल आईडी का फर्स्ट पार्ट और यहाँ से आपका जो मेल आईडी का डोमेन होता है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। नीचे है आपके कंफर्म मेल आईडी, तो यहाँ पर आपको मेल आईडी कंफर्म करनी है विद डोमेन। आपको पूरी मेल आईडी आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस सिक्योरिटी कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद अब आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करने हैं। आपको ब्राउज पर क्लिक करना होगा, फाइल को सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो फोटो एंड साइन है वो आप यहाँ पर अपलोड कर पाएंगे। फोटो एंड साइन अपलोड होने के बाद आप इसे कंफर्म करेंगे कि फोटो एंड साइन सही से अपलोड हो गए हैं। उसके बाद ही आप यहाँ से नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो तीसरा ऑप्शन है जो कि है डिटेल सेक्शन, ये ओपन हो जाएगा। पोस्ट आप या तो एंग्रेवर के लिए या फिर जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। एंग्रेवर के लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, स्कल्पचर या मेटल वर्क्स। तो आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसके लिए अप्लाई करना चाहें। ऑफिस असिस्टेंट है तो आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता। आपकी कैटेगरी क्या है, S C, S T, O B C, E W S, general, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर पाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप पी एच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं और टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपकी इनमें से कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है या फिर आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, आपको यहाँ पर स्क्राइब चाहिए, नहीं चाहिए, आप यस या नो कर पाएंगे।
नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। रिलीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। आपका पीरियड ऑफ सर्विस आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आपने यहाँ पर जो पीरियड ऑफ सर्विस आपने यहाँ पर की है वो मंथ में आप यहाँ पर बता सकते हैं। इसके अलावा डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर S P M C I L employee हैं, अगर आप एसेंशियल क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यहाँ पर फुलफिल करते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपको दिया गया है दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता और मुंबई, ये आप चूज कर सकते हैं कोई भी एक सेंटर। इसके बाद है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो आपको डेट ऑफ बर्थ देना है तो डेट, मंथ एंड ईयर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया सात छः दो हज़ार बाईस मीन्स लास्ट डेट पर काउंट होकर आ जाएगा। जेंडर सेलेक्ट कीजिए, ट्विन ब्रदर सिस्टर हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। यदि आप यस करते हैं तो उनकी जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको देना है आपका यहाँ पर फादर नेम। ये फादर नेम देने के बाद आपको फ्रेंड्स मदर नेम यहाँ पर मेंशन करना होगा और इसके बाद है स्पाउस नेम, मतलब पति या पत्नी का नाम। अगर आप मैरिड या कोई अदर कैटेगरी चूज करते हैं तो आपको ये देना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपके एड्रेस का है, तो दो एड्रेस है आपके, कॉरेस्पॉन्डेंस और एक है आपका परमानेंट। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस वो होता है जहां पर आप प्रेजेंट में रहते हैं और ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, आपका जो एड्रेस है पूरा आपको देना होगा, किस स्टेट के आप निवासी हैं और इसके अलावा फ्रेंड्स आपका पिन कोड क्या है वो आपको देना होगा। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और ये परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको अमाउंट मिल जाएगा जो कि आपको पे करना है और इसके लिए आप वैलिडेट करेंगे। अगर आपने कोई भी एक ऑप्शन को ब्लैंक छोड़ दिया होगा तो वो आपको एरर शो करेगा और इसके बाद फ्रेंड्स आप दोबारा से वैलिडेट करके दे दिए। अगर आपके यहाँ पर कोई ऑप्शन आपका ब्लैंक रह गया है, जैसे ये वाला ऑप्शन ब्लैंक है, आप ऊपर जाकर और चेक कर सकते हैं। अगर अगर फ्रेंड्स आपको लगता है कि सारे ऑप्शंस आपके बिल्कुल सही हैं और यहाँ पर ये वेरीफाइड हो जाता है तो इसका मतलब आपने यहाँ पर जो भी रिक्वायर्ड ऑप्शन है वो फुलफिल कर दिए हैं। अगर फिर भी कोई एरर शो करता है तो आप ऊपर जाकर चेक कर सकते हैं कि वो एरर क्या है और उसके बाद उसे सही करके आप सेव एंड नेक्स्ट कर पाएंगे। इसके बाद क्वालिफिकेशन सेक्शन में ग्रेजुएशन में आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं। आपने इनमें से जिसमें भी ग्रेजुएशन किया है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ पासिंग क्या है, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। आपका परसेंटेज क्या है वो आपको देना है। क्लास ऑफ ग्रेड आपको सेलेक्ट करनी होगी। कंप्यूटर की नॉलेज जिसमें टाइपिंग स्पीड इंग्लिश या हिंदी में आपकी इतनी है तो आप यहाँ पर यस करेंगे और ये इस पोस्ट के लिए ये मैंडेटरी है तो आपको यस करना होगा। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप यस कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। आप एक्सपीरियंस भी दो तरह के हैं, अगर आप प्रेजेंटली वर्किंग है तो यस करेंगे, अगर आप प्रेजेंटली वर्किंग नहीं है और आपके पास यहाँ पर प्रीवियस आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप नो करके भी आप यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस की जानकारी दे सकते हैं। मल्टीपल अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन है तो आप ऐड मोर कर सकते हैं और आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं, कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे। इसके बाद लैंग्वेज नोन, कौन कौन सी लैंग्वेज आप जानते हैं तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर लैंग्वेज देना ज़रूरी है, कम से कम एक लैंग्वेज आपको देनी होगी। बाकी आप इंग्लिश, हिंदी या फिर जो भी लैंग्वेज जानते हैं, रीड, राइट और स्पीक करना आप उसे देंगे और उसके बाद वैलिडेट करेंगे। वेरीफाइड होने के बाद आप यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको मिलता है आपका प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक करें, कोई भी गलती अगर आपको लगती है तो आप बैक जाकर सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप एग्री कर कर कंप्लीट करेंगे रजिस्ट्रेशन को और उसके बाद आप इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। बस ये ध्यान रखिएगा, यहाँ से एक बार कंटिन्यू करने के बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए इस प्रीव्यू को ध्यान से चेक करें। अगर आपको लगता है गलती है तो बैक जाकर सही करें, नहीं तो आप इसे सबमिट यहाँ से कर देंगे। इसके बाद है आपका लेफ्ट थंब इंप्रेशन और हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड। इसके लिए फ्रेंड्स आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे और आपका जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो आपको यहाँ पर आपको अपलोड करना है। आपका जो यहाँ पर हैंड रिटन डिक्लेरेशन है वो आपको अपलोड करना होगा। मैंने सैंपल के तौर पर आपको यहाँ पर शो कर दिया है कैसे आप इसे लिख सकते हैं और इसका जो फॉर्मेट है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta पर भी मिल जाएगा, या फिर आप नोटिफिकेशन पर पेज नंबर 9 पर आएंगे तो यहाँ पर भी आई के बाद आपको नाम लिखना है और सेम आपको एड्रेस यहाँ पर उतारना होगा, एक पेज पर लिखना होगा जैसा मैंने आपको सैंपल में दिखाया। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप इसे जो है नेक्स्ट कर देंगे, सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर ओपन होता है आपका पेमेंट गेटवे। तो पेमेंट गेटवे पर फ्रेंड्स पेमेंट करने के लिए तो बिल डेस्क या पेटीएम कोई भी एक ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपने बिल डेस्क चूज कर लिया, उसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो बिल डेस्क है वो आपका ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं, यूपीआई का, क्यूआर कोड का, कैश कार्ड का, नेट बैंकिंग का, डेबिट कार्ड का या फिर क्रेडिट कार्ड का। कोशिश कीजिए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग में से आप कोई एक ऑप्शन को यूज़ करें। आप अपने कार्ड की डिटेल्स को फिल कर सकते हैं, नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं किसी भी बैंक की, और उसके बाद अपने पेमेंट को आप वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपका पेमेंट यहाँ पर वेरीफाई हो जाता है तो आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाता है इसके होम पेज पर। होम पेज पर आने के बाद फ्रेंड्स एक सेक्शन है लॉगिन का। अब यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, जो पासवर्ड आपको मिला है आपको एसएमएस के थ्रू, आपके मेल आईडी पर, उसके थ्रू और साथ में जो ये कैप्चा कोड दिया गया है इसके साथ आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ से अपना प्रिंट निकालकर अपने पास आप रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की SPMCIL का IGM Kolkata Recruitment 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.